Hello and welcome to Prince Civil Services YouTube channel. My name is Doctor Sanchit. आप सभी का स्वागत है rapid fire revision of history through MCQ series में, और ये है टेस्ट नंबर 13। इससे पहले हम टेस्ट नंबर 1 टू 12 कर चुके हैं। Please watch the previous videos as well as आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड नोटिफिकेशन जो आइकन है उस पर बेल प्रेस करें आपका, ताकि आपको जो भी नई वीडियोस हम, अ, अपलोड करेंगे तो आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं test number 13, question number 1। In the context of history of Chola empire, Chola empire is very important, imperial Cholas, consider the following pairs. Term, एक तरफ टर्म दिया गया है, दूसरी तरफ उसका डिस्क्रिप्शन, उसका मीनिंग दिया गया है। The term is ur, description settlement of peasants, Nadu, educational institutes patronized by the king, Brahmadeya, military commanders. तो मैंने आपको बहुत बार बताया है टेस्ट सीरीज में that terminology specially ancient and medieval से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको टर्म्स पता होने चाहिए, उसका मतलब पता होना चाहिए। तो आपका ये क्वेश्चन है, आपसे पूछा गया है कौन से करेक्टली मैच्ड हैं। तो what you can do is pause the video और सॉल्व कीजिए, फिर आप वापस आइए आंसर देखने के लिए और एक्सप्लेनेशन के लिए। आइए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। The answer is A, that is only Ur is rightly explained और नाडु एंड ब्रह्मदेया का मतलब यहां पे सही नहीं बताया गया है। अब देखते हैं क्या मतलब है। देखिए, during Chola administration settlements of peasants known as Ur became prosperous with the spread of irrigation agriculture. तो आपका जो, अ, जहां पीजेंट्स रहते थे उस जगह को आपका उर बोला जाता था। और ग्रुप ऑफ सच विलेजेस, और जहां उर का ग्रुप, एक उर क्या है बेसिकली जहां पे पीजेंट्स रहते हैं, तो अगर आप उसको ग्रुप में काउंट कर लें तो that becomes a larger unit known as Nadu. Now village council and Nadu के बहुत सारे फंक्शन थे, और सबसे इंपॉर्टेंट जस्टिस और टैक्स कलेक्ट करना। और साथ ही साथ जो ब्राह्मण्स थे उनको आपका लैंड ग्रांट्स दिया जाता था, जो उनकी सर्विस है उसके लिए उनको लैंड दी जाती थी और उसको आपका बोला जाता था ब्रह्मदेया। तो ब्रह्मदेया क्या है? वो लैंड जो आपका लैंड ग्रांट के रूप में ब्राह्मण्स को दी गई है। So that is the question, term Ur, Nadu and Brahmadeya.
तो before I move on, ये जो टॉपिक है साउथ इंडियन history का, दैट इज द चोला का history एंड सो ऑन, तो प्लीज आप एक वीडियो रेफर कर सकते हैं हमारे चैनल पे ही, that is Sangam literature. Test number 12 में भी मैंने क्वेश्चन पुट किया था संगम लिटरेचर से, तो please you can watch this video. यहाँ पे संगम लिटरेचर को एक्सप्लेन किया गया है एंड मेनी टाइम्स आपका क्वेश्चन पूछा गया है। इसका लिंक मैं आपका डिस्क्रिप्शन में ऐड ऑन कर दूंगा, तो you can watch that. Now Chola के रिगार्डिंग अब कुछ और चीजें भी आपको करनी है। आपका होमवर्क ये है, Chola sculpture, art and culture में बहुत इंपॉर्टेंट योगदान रहा है चोलास का, और स्पेशली स्कल्पचर के फॉर्म में आपका famous Nataraj sculpture. So you can see on your image, on your screens, image दिख रही है आपको, Chola sculpture, the Nataraj, very famous. साथ ही साथ टेम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको पढ़ना है। यहाँ पे आपको ये भी पढ़ना है दैट ये जो पूरा इमेज है, स्कल्पचर है, इसमें जो हैंड्स का पोजीशन है, लेग्स का पोजीशन है, ये क्या सिग्निफाई करता है। So that is the question number 1 regarding the Cholas. Question number 2, Kohinoor diamond was taken away from India to Persia during the rule of which Mughal ruler? तो कोहिनूर जो अब इंग्लैंड में है, ग्रेट ब्रिटेन में है आपका, वो पहले इंडिया में था, फिर आपका Persia with there is a long story of Kohinoor. So Kohinoor के रिगार्डिंग ये कभी किसी के पास ज्यादा टाइम तक नहीं रहता है। तो यहाँ पे कोहिनूर पूछा गया है कि ईरान कब पहुंचता है और इंडिया में उस समय मुगल रूलर कौन सा था। तो यहाँ पे आपके ऑप्शंस हैं औरंगजेब, मोहम्मद शाह, फारूक सियार, शाह आलम। ये चारों में से कौन सा रूलर था जिसके टाइम में आपका कोहिनूर पर्शिया पहुंचता है? Right answer is B, that is Mohammad Shah. कैसे अब पहुंचा, कैसे उसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। नादिर शाह जो कि पर्शियन रूलर था, वो आपका इंडिया में 1739 में अटैक करता है और यहां पे आपका जो मुगल्स थे इस समय बहुत वीक हो चुके थे। वीक क्यों हो चुके थे? There are lot of reason, but एक सबसे इंपॉर्टेंट रीजन ये था कि उस समय आपका वॉर्स ऑफ सक्सेशन चल रहा था। एक के बाद कोई ना कोई बादशाह हटाया जाता था, दूसरा बादशाह आता था एंड सो ऑन। तो औरंगजेब 1707, औरंगजेब की डेथ होती है 1707 में। तो उसके बाद कोई भी मुगल रूलर इतना स्ट्रांग नहीं आया जो आपका फिर से सॉलिडिफाई कर सके मुगल्स के राज को। तो इस, इस सिचुएशन में आपका नादिर शाह इंडिया पे अटैक करता है और यहां पे आपका बैटल ऑफ करनाल होती है 24 फरवरी 1739, जिसमें नादिर शाह आपका विक्ट्री हासिल करता है किसके ऊपर? मोहम्मद शाह के ऊपर। तो उस समय मुगल बादशाह कौन था? मोहम्मद शाह। तो आपका मोहम्मद शाह सरेंडर कर देता है, दोनों दिल्ली में एंटर करते हैं और नादिर शाह इस समय आपका क्या-क्या लेके जाता है पर्शिया वापस? Peacock throne, famous peacock throne, साथ ही साथ Kohinoor diamond which is also known as mountain of light and Darya Noor also known as sea of light diamond. तो ये अपने साथ और बहुत कुछ लूटपाट करके ये आपका नादिर शाह वापस पर्शिया चला जाता है और अपने साथ कोहिनूर भी ले जाता है। फिर उसके बाद की कहानी अलग है, वो आपको पढ़ना पड़ेगा या I will make a separate video on that, what is the story of Kohinoor, फिर वो इंग्लैंड फाइनली कैसे पहुँचता है। So that was the question number 2। Question number 3, consider the following pairs. एक तरफ ट्रैवलर का नाम है और दूसरा किंगडम दे विजिटेड। हमारे इंडिया में फॉरेन से बहुत सारे ट्रैवलर्स आए हैं जिन्होंने यहाँ पे आके स्टडी किया और बहुत सारी बुक्स लिखी, जो बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है हमारी history का। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछा गया है, एक तरफ ट्रैवलर और दूसरी तरफ kingdom they visited. Marco Polo Mughal empire, Ibn Battuta Delhi सल्तनत, अब्दुल रजाक विजयनगर किंगडम। तीन ट्रैवलर और तीन किंगडम, क्या सही मैच है ये आपसे पूछा गया है। आइए देखते हैं इसका सही जवाब। Right answer is B. Second and third are correctly match, the first one is wrongly match. हुआ क्या बेसिकली, मार्को पोलो, आपको ये भी पता होना चाहिए कि कहाँ से आए, which was the country of origin. तो ही was a Venetian travel, Venice, Venetian traveller थे। 1294 में इंडिया में विजिट करते हैं और कहाँ पे आते हैं, रुद्रमा देवीज काकतीय डायनेस्टी, काकतीय डायनेस्टी थी, किंगडम था, वहाँ पे आपका विजिट करते हैं। और ये एक्सपीरियंस उन्होंने अपनी बुक में लिखा है, the book of sir Marco Polo, ठीक है। तो वो आपका इकोनॉमिक history एक्सप्लेन करता है। That is why Marco Polo आपका काकतीय डायनेस्टी में आए थे, मुगल किंगडम में नहीं आए थे। इब्न बतूता, ये राइटली मैच्ड है, ही वॉज अ मोरक्कन, मोरक्को से आए थे और उन्होंने एक बुक लिखा रिहला, और ये किसके टाइम में आए थे और किसके बारे में एक्सप्लेन करती है, द मुग-, मोहम्मद बिन तुगलक। यहाँ पे क्या लिखा है, दिल्ली सल्तनत। तो आप सबको पता होगा दिल्ली सल्तनत में 5 डायनेस्टीज हैं, Slave, Khilji, Tughlaq, then you have got Sayyid and end में आपका लोधी। तो आपका तुगलक के डायनेस्टी के बारे में लिखा है आपके इब्न बतूता ने, तो आंसर इज दिल्ली सल्तनत राइट। थर्ड है आपका अब्दुल रजाक, वो आपके कौन थे? Ambassador of Shahrukh of Timur dynasty, और वो किसके रूल में आए? Dev Rai second of Vijayanagar empire. तो यहाँ पे आपका विजयनगर किंगडम में आपके एंट्री करते हैं कौन? Abdur Razzaq. So that was the question regarding the travellers. बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है ट्रैवलर्स की, starting from ancient times to your modern times and semi modern times. तो आपको पढ़ना पड़ेगा कौन कहाँ से आया, उसने क्या लिखा, कौन सी बुक लिखी, किसके बारे में एक्सप्लेन किया and so on. Now question number 4, which of the following leaders was were the members of No Changers group? हमारी history में आपका नो चेंजर्स एक ग्रुप हुआ है, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है कि आपका फॉलोइंग लीडर में से कौन-कौन नो चेंजर ग्रुप का पार्ट था। M A Ansari, Ajmal Khan, Rajendra Prasad, C Rajagopalachari. तो आपका क्वेश्चन है इनमें से कौन नो चेंजर्स के ग्रुप का पार्ट हिस्सा थे। Right answer is C, that is 1, 3 and 4। Second नहीं था इससे आपका किसके नो चेंजेस के M A Ansari, Rajendra Prasad, C Rajagopalachari आपके पार्ट थे नो चेंजर ग्रुप के। आइए अब एक्सप्लेनेशन समझते हैं कि हुआ क्या बेसिकली। तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट आपका चल रहा है और उसमें गांधी जी की गिरफ्तारी हो जाती है, तो हर जगह जो मोराल था वो लो हो जाता है और यहाँ पे फिर डिबेट स्टार्ट होती है कि अब क्या किया जाए। कांग्रेस वाले सोचने में मजबूर होते हैं कि अब गांधी जी को तो सजा हो गई है, अब हमें क्या करना चाहिए इस टाइम पीरियड के बीच में। तो हुआ क्या, एक ग्रुप था C R Das, Motilal Nehru and Ajmal Khan. तीन बंदों का नाम याद रखें आप, C R Das, Motilal Nehru and Ajmal Khan. ये तीनों ने बात करी कि अब हमें जो बॉयकॉट हमने कर रखा है लेजिस्लेटिव काउंसिल का, उसके बॉयकॉट को हमें खत्म करना पड़ेगा। अब हमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, उनका पार्ट बनना चाहिए, ताकि हम उसमें एंट्री करके उनका जो वीकनेस है, उनकी जो प्रॉब्लमेटिक थिंग्स है, उसको हम एक्सपोज कर सके। तो ये जो ग्रुप था आपका, ये कहलाया स्वराजिस्ट। कौन कौन थे? C R Das, Motilal Nehru and Ajmal Khan. अब इसके ऑपोजिशन में आपका एक स्कूल ऑफ थॉट, एक ग्रुप था led by Vallabh Bhai Patel, Rajendra Prasad, C Rajagopalachari, M A Ansari. चार नाम आपको याद करने हैं, Vallabh Bhai Patel, Rajendra Prasad, C Rajagopalachari, M A Ansari. इनको बोला गया नो चेंजर्स। नो चेंजर्स क्यों बोला गया? इन्होंने अपोज किया कि हमें काउंसिल एंट्री नहीं करनी है, तो अगर काउंसिल एंट्री नहीं करनी है फिर आप क्या करेंगे? तो इन्होंने सजेस्ट किया कि हम कंस्ट्रक्टिव वर्क पे काम करेंगे। कंस्ट्रक्टिव वर्क गांधी जी के द्वारा दिया गया था, हिंदू मुस्लिम यूनिटी, चरखे पे जोर दें, स्वदेशी पे जोर दें, हिंदू मुस्लिम यूनिटी पे काम करें, हरिजन्स पे काम करें एंड सो ऑन। तो यहाँ पे ये है कंस्ट्रक्टिव वर्क। तो इस ग्रुप ने, नो चेंजर ग्रुप ने बोला कि हम लेजिस्लेटिव काउंसिल में एंट्री नहीं करेंगे, हम आपका कंस्ट्रक्टिव वर्क करेंगे और हम प्रिपेयर करेंगे अपने आप को कि जब आपका जो सस्पेंशन वाला फेज है वो खत्म हो जाएगा तो उसके बाद जो हमारा कंटिन्यू करना पड़ेगा मूवमेंट को, उसके लिए हम अपने आप को तैयार करेंगे। तो ये दो ग्रुप कहलाए आपके Swarajist and no changers. So that was the question, very important. Next question है, लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, which among the following is not correct. ध्यान दें हमेशा, और मैं तो कहूँगा अंडरलाइन कर लें अगर आपको नॉट करेक्ट पूछा गया है, बिकॉज यहाँ पे यही की है, not correct with respect to cabinet mission plan 1945। Not correct पूछा गया है, क्वेश्चन किसके रिगार्डिंग है, कैबिनेट मिशन प्लान 1945। आइए देखते हैं इसके स्टेटमेंट्स क्या है। It suggested the setting up of an interim government, इसने सजेस्ट किया था इंटरिम गवर्नमेंट को बनाने के लिए। It rejected the demand of Pakistan and recommended union of India. Second statement, Pakistan नहीं बनेगा, उसकी डिमांड को रिजेक्ट करते हैं। Third, it recommended formation of constituent assembly elected by provincial legislative assemblies. हम एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाएँगे, कॉन्स्टिट्यूशन जो बनाएगा हमारा, और उसमें से इलेक्शन होके कौन चुन के कौन चुनेगा, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबलीज के member. Last statement, Indian National Congress rejected the plan with objections to provision of grouping of state. क्या इसको इंडियन नेशनल कांग्रेस ने रिजेक्ट कर दिया था? ये आपके चार ऑप्शंस हैं, आपसे पूछा क्या गया है, नॉट करेक्ट। तो आइए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। The right is D. D जो स्टेटमेंट है वो नॉट करेक्ट है, और जो स्टेटमेंट है ए बी सी आपके करेक्ट हैं, डी है वो इनकरेक्ट है। देखिए हुआ क्या, 1945 में आपका जो इंडिया में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, जो फॉरेन बैठते थे आपका, इंग्लैंड में बैठते थे, लॉर्ड पेथिक लॉरेंस, उन्होंने अनाउंस किया कि कैबिनेट मिशन आपका इंडिया में आएगा और उसके मेंबरशिप कौन-कौन है, Lord Pethick himself, Sir Stafford Cripps and A V Alexander. तो तीन बंदों की एक कमीशन मिशन इंडिया भेजा जाएगा और वो बात करेगा कि इंडिया को जो ट्रांसफर ऑफ पावर होना है, इंडियंस को ट्रांसफर ऑफ पावर करना है, उसका अब आगे कैसे मूव करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अब मिशन जो था वो एग्रीमेंट पे पहुँच नहीं पाता इंडियन लीडर के साथ, क्योंकि द कांग्रेस और जो मुस्लिम लीग थे वो एग्रीमेंट पे नहीं आ पाते। लेकिन फिर भी मिशन ने अपना एक खुद का प्लान दिया सिक्सटीन्थ मई 1946 को। क्या क्या रिकमेंडेशन थी? सबसे पहला, rejection of demand for Pakistan.
हमने यही स्टेटमेंट देखा था। क्या डिमांड, क्या जो डिमांड थी पाकिस्तान की उसको मान लिया था कैबिनेट मिशन ने? नहीं, इन्होंने रिजेक्ट कर दिया। Second, it recommended a constituent assembly. जैसे बात कर रहा था मैं आपको, इंडिया एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगा, उसको बनाने के लिए कैबिनेट मिशन ने बोला कि आप कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाइए। Third, it suggested the setting of interim, setting up of interim government. Interim government जिसमें आपका मिनिस्टर्स होंगे, वो आपका सरकार को चलाएंगे जब तक आपका फाइनल कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बन जाता या ट्रांसफर ऑफ पावर नहीं हो जाता। ये तीनों आपके रिकमेंडेशंस थे। और जो फोर्थ था कि कांग्रेस ने इसको रिजेक्ट कर दिया था, वो स्टेटमेंट गलत है। Congress accepted the plan on 24 June 1946, लेकिन उन्होंने फिर भी ऑब्जेक्ट किया कि जो आप स्टेट्स को ग्रुपिंग में डाल रहे हो, A group, B group and C group, उसमें आपको नहीं डालना। अब मुस्लिम लीग ने इसको इनिशियली रिजेक्ट किया क्योंकि उनकी जो पाकिस्तान की डिमांड थी उसको रिजेक्ट कर दिया गया, लेकिन उन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को नहीं ज्वाइन किया था। Very important point, cabinet mission के द्वारा जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बननी थी उसमें तो उन्होंने नहीं ज्वाइन किया, लेकिन एंटरिंग गवर्नमेंट में आपका उसको ज्वाइन कर लिया। The third statement, the Hindu Mahasabha, उन्होंने आपका कंपल्सरी ग्रुपिंग ऑफ स्टेट्स को आपका ऑब्जेक्ट किया। सीपीआई ने आपका composition and power constituent assembly को जो आप देने जा रहे हैं वो आपका रिजेक्ट किया था, उसको उसके खिलाफ उन्होंने अपोज किया था। तो यहाँ पे ये आपका क्वेश्चन है कैबिनेट मिशन प्लान 1945 का। So that was the test number 13. Please subscribe to our channel Prince Civil Services YouTube channel and share this video, like this video and please press the notification button ताकि जब भी आपको हम वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। So thanks for watching, keep watching and keep learning from other videos as well. Thank you.